प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं ना? तो आज मैं आपकी पाठ्य पुस्तक आकृति के पाठ सोलह, चूहे की शादी पाठ का भाषा ज्ञान कराऊँगी। देखिए हमारा भाषा ज्ञान है प्रश्न संख्या पाँच, लिंग निर्धारित करो। यानी कि जो हमें शब्द दिए हैं, हमें उन शब्दों को पहचानना है कि वो स्त्रीलिंग है या वो पुल्लिंग है। देखिए, पहला दिया है हमारा सूरज। तो सूरज हमारा क्या हुआ? पुल्लिंग। और बादल बादल भी जो है हमारा क्या होगा? बादल भी हमारा हो जाएगा पुल्लिंग। तो ऐसे ही शब्दों को पहचानते हुए आपको स्त्रीलिंग और पुल्लिंग लिखना है। ठीक है? आगे देखिए प्रश्न संख्या छह, पर्यायवाची शब्दों को मिलाओ। यहाँ पर कुछ शब्द दिए हैं और ये पर्यायवाची शब्द हैं। तो इन शब्दों को हमें पर्यायवाची शब्दों से मिलाना है। देखिए सूरज सूरज के पर्यायवाची क्या है? दिवाकर, भास्कर, दिनकर। तो हम इसको यहाँ इससे मिला देंगे, है ना? ऐसे ही बादल बादल का क्या हो जाएगा? मेघ, घन, पयोधर। हवा का आपको पता है, वायु, समीर, पवन। तो ऐसे ही आपको पढ़ते हुए इन शब्दों को इनके पर्यायवाची शब्दों से मिलाने हैं। अब देखिए आगे प्रश्न संख्या सात, वर्ण विच्छेद करो। वर्ण विच्छेद आपको पता है कि कैसे किया जाता है। देखिए एक आपको करा के बताते हैं। जैसे दिया है बादल तो बादल का होगा ब, आ, है ना, फिर द, अ, ल और अ। ये हो गया हमारा वर्ण विच्छेद, है ना। आगे के जो शब्द हैं इन्हें आपको स्वयं से करना है। देखिए बच्चों, यहाँ पर जैसे बा पर आ की मात्रा आई है तो यहाँ पर मात्रा भी लिखा, लिख सकते हैं, लेकिन अगर वर्ण विच्छेद दिया है तो यहाँ पर हम आ लिख सकते हैं। यानी कि हम जब वर्ण विच्छेद करेंगे तो हमें हर वर्ण के पीछे स्वर दिया होगा, वो स्वर हमें यहाँ पर लिखना है। ठीक है, तो आगे के जो शब्द दिए हैं इन्हें आपको ऐसे ही स्वयं से पूरा करना है, उनको देखते हुए समझते हुए उनका वर्ण विच्छेद करना है। ठीक है, अब देखिए गतिविधि कार्य। आप संसार में सबसे बलशाली किसे मानते हैं? तर्क सहित उत्तर लिखो। तो आपने पाठ पढ़ा था, पाठ में चूहा जो है पहले तो जाता है सूरज के पास, फिर सूरज उसको बादल के पास भेजता है, बादल हवा के पास भेजता है, फिर हवा उसको मीनार के पास भेजती है। तो मीनार बोलती है कि मेरे से ज्यादा तो बलशाली जो है चूहा है, लेकिन आप सबसे ज्यादा बलशाली संसार में किसे मानते हैं? तो इसका उत्तर आपको अपनी व्याकरण की कार्य पुस्तिका में लिखना है। ठीक है, तो अब आपका गृह कार्य है कि आपको पृष्ठ संख्या नवासी पर प्रश्न संख्या पाँच, छः और सात आपको अपनी किताब में ही करना है और गतिविधि कार्य आपको अपने व्याकरण की कार्य पुस्तिका में लिखना है।